दोस्तों Study91 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप सभी को बहुत दिनों से इंतजार था कि प्लीज सर करंट अफेयर की क्लास स्टार्ट कर दीजिए, तो आ जाइए आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दोस्तों Daily Current Affairs की क्लास। अभी तक आपकी टॉपिक वाइज करंट अफेयर की क्लास चल रही थी और आज से यह सिलसिला शुरू हो रहा है दोस्तों, जिसमें हम लोग अपनी Daily Current Affairs की क्लास भी स्टार्ट कर रहे हैं। पीछे की सभी क्लासेस का वीकली करंट अफेयर और मंथली करंट अफेयर आपको अवेलेबल करा दिया गया है, उसको भी आप जरूर से देख लीजिए, ठीक है। तो आइए देखते हैं दोस्तों कि चौदह दिसंबर के सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर के प्रश्न कौन-कौन से हैं जो आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। आइए शुरू किया जाए यह सिलसिला, ठीक है। पहला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर, बहुत सोच समझकर आप इसका जवाब दीजिएगा, कहीं गलती ना हो जाए। लिख रहा है Fortune India ने किसे भारत की सबसे शक्तिशाली महिला, जी हां दोस्तों पूरे भारत की सबसे शक्तिशाली महिला के रूप में किसे सुना। इसके पहले दोस्तों आपने एक और लिस्ट देखा था जिसमें दुनिया की सबसे शक्तिशाली महिलाओं में एंजेला मर्केल का नाम आया था, जो कि जर्मनी की चांसलर है, ठीक है। याद रखेगा ये आज का सवाल दोस्तों ये भारत की सबसे शक्तिशाली महिला का है और यह किसने जारी किया लिस्ट, यह जारी किया है Fortune India ने। यहां पहला स्थान दिया गया दोस्तों निर्मला सीतारमण को। जी हां दोस्तों निर्मला सीतारमण ये पहले स्थान पर हैं, जो कि भारत में वर्तमान में क्या है दोस्तों, ये वित्त मंत्री हैं। क्या है दोस्तों, यह वित्त मंत्री हैं, ये आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नीता अंबानी, आपको पता होगा नीता अंबानी का नाम दोस्तों मुकेश अंबानी की पत्नी है, ठीक है। तो याद रखेगा ये इस लिस्ट में दोस्तों दूसरे स्थान पे हैं। सौम्या स्वामीनाथन दोस्तों ये तीसरे स्थान पे हैं और किरण मजुमदार शाह ये आपके चौथे स्थान पे। तो याद रखेगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। निर्मला सीतारमन जिनका इस लिस्ट में क्या है दोस्तों पहला स्थान है, ठीक है। तो ये भी याद रखेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा ये बताइए सौम्या स्वामीनाथन, ये दोस्तों इनका नाम कुछ मिलता जुलता आपको नहीं लग रहा है, जो हरित क्रांति के जनक थे, नाम क्या था बताइए, ठीक है, M S Swaminathan, doctor M S Swaminathan. वैसे मिलता जुलता दोस्तों सौम्या स्वामीनाथन है, याद रखेगा यह मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार हैं किसमें, विश्व स्वास्थ्य संगठन में, ठीक है। तो इसको भी याद रखेगा। फिलहाल आपका ऑप्शन नंबर एक दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा। आइए हम लोग चर्चा करते हैं वुमेन्स एंड न्यूज। हाल ही में कौन कौन सी महिलाएं चर्चा में रही हैं। देखिए ये आप जरूर पढ़ा करिए, इसको मैं पढ़ाना बंद नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि ये ऐसे सवाल हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आज तो आपने जो है निर्मला सीतारमन के बारे में पढ़ा, और कौन कौन सी महिलाएं भाई चर्चा में रही हैं क्या आपको यह पता है? तो आइए देखते हैं। करा भारत के किस राज्य की आदिवासी महिला और आशा वर्कर जिनका नाम था मतिल्दा कुल्लू, इनको फोर्ब्स ने सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची में शामिल किया। ये किस राज्य की हैं? तो याद रखें दोस्तों ये उड़ीसा राज्य की एक आदिवासी महिला है जिनका नाम फोर्ब्स में आया, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है।
लिख रहा कि इस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री मैगडालेना एंडरसन को पद संभालने के कुछ घंटे बाद ही दोस्तों इस्तीफा देना पड़ा। ये किस देश की घटना है? याद रखेगा स्वीडन देश की घटना है। ये वही देश है जहां से क्या दिया जाता है, नोबेल पुरस्कार की घोषणा की जाती है। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम है, ठीक है। यहां अभी प्रधानमंत्री हाल ही में बनी थी एंडरसन और उनको तुरंत बन, मतलब पद ग्रहण करने के कुछ ही घंटे बाद इस्तीफा देना पड़ा, याद रखेगा। करा किस देश की दो बहनों को Guinness book of world record द्वारा दुनिया की सबसे बुजुर्ग जीवित जुड़वा महिलाओं का दोस्तों खिताब दिया गया है, किस देश की महिला है? तो याद रखेगा इस तरह से आपको उम्र दराज लोग जापान में मिलेंगे। क्यों? क्योंकि जापान में रहने वाले लोगों की लिविंग जो स्टैंडर्ड है वो काफी अच्छा है, इस वजह से वहां ज्यादातर मतलब लोग ज्यादा लंबी जीवन जीते हैं, ठीक है। हाल ही में मीराबाई चानू को किसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? मीराबाई चानू दोस्तों ये भारोत्तोलन के लिए जानी जाती हैं और दोस्तों भारत के लिए इन्होंने पदक भी जीता, ठीक है। तो लिख रहा मीराबाई चानू को भी किसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? तो याद रखें दोस्तों एमवे इंडिया ने। जी हां दोस्तों, एमवे इंडिया ने अभी हाल ही में मीराबाई चानू को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। हाल ही में सबसे कम उम्र की स्वर्ण स्वर्ण पदक विजेता कौन रही दोस्तों? टोक्यो ओलंपिक में सबसे कम उम्र की स्वर्ण पदक विजेता का नाम क्या है? मोमीजी निशिया। मोमीजी निशिया जापान से है, याद रखिएगा। एआईएफएफ महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर का खिताब किसे दिया गया? नंगोम बाला देवी को। किसे? नंगोम बाला देवी को। और यहां पुरुष of the footballer of the year पुरुष में किसे दिया गया? तो संदेश संदीप संदेश झिंगन को। किसे? संदेश झिंगन नाम है, ठीक है। हाल ही में किसको विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल मिला दोस्तों? याद रखेगा स्फूर्ति प्रिया, ठीक है। तो ये सभी सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले सवाल पर आते हैं, अगला पढ़ लेते हैं। अगला लिख रहा दोस्तों, Wheebox द्वारा जारी इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2022 में नौवें संस्करण में दोस्तों कौन सा राज्य अभी शीर्ष स्थान पर है, ठीक है। इस संस्करण में कौन सा राज्य टॉप पर है दोस्तों यह बताना, ठीक है। तो याद रखिएगा दोस्तों यहां पर जो पहला स्थान है वो पहला स्थान है दोस्तों महाराष्ट्र राज्य का। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र का यहां पहला स्थान है। दूसरा स्थान भी आपसे पूछ सकता है तो बताइएगा यूपी का दूसरा स्थान है। तीसरा स्थान याद रखेगा दोस्तों यह केरल राज्य का है। और चौथा स्थान जो है दोस्तों याद रखेगा फोर्थ, फोर्थ लिखेगा टीएच, ठीक है। ये आपका किसका दोस्तों? ये आपका पश्चिम बंगाल का है, ठीक है। तो यहां पर जो आपका सही जवाब होगा वो क्या होगा? महाराष्ट्र। और किस इंडेक्स में दोस्तों? तो याद रखेगा ये इंडेक्स का नाम है इंडिया स्किल्स रिपोर्ट, ठीक है। इंडिया स्किल्स रिपोर्ट अभी जारी किया गया नौवां, उसमें दोस्तों ये याद रखेगा महाराष्ट्र राज्य का पहला स्थान है। किसके द्वारा ये रिपोर्ट जारी किया जाता है? तो याद रखेगा ये लिख रहा है Wheebox द्वारा ये रिपोर्ट को जारी किया गया था, ये आप ध्यान दीजिएगा। इस जो इंडेक्स जारी किया गया दोस्तों, इसका थीम क्या रखा गया, थीम, ठीक है, तो इसका विषय रखा गया दोस्तों कार्य के भविष्य का पुनर्निर्माण और पुनर्रचना, यह क्या है दोस्तों, यह इसका थीम रखा गया, ठीक है। लिख रहा है महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु ऐसे तीन राज्य जहां नौकरी की मांग क्या है, बहुत ज्यादा है। कौन कौन से तीन राज्य? महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु, तीन राज्य ऐसे हैं जहां पर नौकरी की मांग सबसे ज्यादा है। इसी रिपोर्ट में कहा गया, इस रिपोर्ट में भी कहा गया कि पुणे सबसे अधिक रोजगार योग्य संसाधनों वाला शहर है, यह भी याद रखेगा, ठीक है। तो यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला पॉइंट पढ़ते हैं। देखिए इस तरह के बहुत सारे रैंक इंडेक्स जारी किए गए हैं, तो ये सवाल भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पढ़िएगा। तो पहला ये हो गया दोस्तों, इसमें महाराष्ट्र टॉप पर है, ठीक है। वैश्विक जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक भी जारी किया गया था जिसको सीसीपीआई कहा जाता है, इसमें भारत का स्थान कौन सा है? तो याद रखें दोस्तों, ये जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में भारत का स्थान है दसवां। कौन सा है दोस्तों? दसवां स्थान है, याद रखेगा। कर आईक्यू एयर डेटा के मुताबिक वर्ष 2020 में विश्व के 100 सबसे प्रदूषित शहरों में 100 सबसे प्रदूषित शहरों में कितने शहर भारत के हैं दोस्तों? तो टोटल छियालीस। कितना? टोटल 46 शहर केवल भारत के हैं जो सबसे ज्यादा प्रदूषित शहर हैं। याद रखिएगा, पूरे दुनिया में अगर लिस्ट बनाएंगे ना तो 46 केवल शहर ऐसे हैं जो भारत के हैं, ठीक है। कह रहा किस आयोग ने सतत विकास लक्ष्य एसडीजी शहरी सूचकांक और डैशबोर्ड 2021-22 दोस्तों लॉन्च किया है? तो यह लॉन्च किया गया है नीति आयोग के द्वारा, जिसकी स्थापना हुआ था 1 जनवरी 2015 को। अमिताभ कांत इसके सीईओ हैं, वो भी याद रखेगा। हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक 16 से चौसठ वर्ष आयु वर्ग के धूम्रपान करने वाली लोगों की संख्या में दोस्तों भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत दूसरे स्थान पर है, ठीक है, जिसमें ज्यादा लोग क्या करते हैं, धूम्रपान करते हैं। रिश्वत विरोधी मानक सेटिंग संगठन जिसका नाम है ट्रैस, ठीक है, इस ट्रैस के द्वारा दोस्तों एक सूची जारी किया गया दोस्तों, जिसमें भारत का स्थान कौन सा रखा गया, बयासीवां स्थान। कौन सा है? बयासीवां स्थान। इसके अलावा दोस्तों भ्रष्टाचार सूचकांक जो आया था इसमें भारत का स्थान याद रखेगा सत्तासीवां स्थान है, ठीक है, सॉरी छियासीवां स्थान है भ्रष्टाचार में, ठीक है। और लोकतंत्र सूचकांक भी आप साथ ही साथ याद रखेगा, इसमें भारत का तिरपनवां स्थान है, ठीक है। ये सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है। कल हाल ही में किस देश ने अमेरिका को पछाड़कर वैश्विक धन वृद्धि में शीर्ष स्थान हासिल कर लिया है? तो वह देश है दोस्तों चीन, जिसने वैश्विक धन वृद्धि में शीर्ष स्थान हासिल कर लिया। और दुनिया का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब कौन बना दोस्तों? अमेरिका को पछाड़ करके भारत दोस्तों आगे निकल गया है, यह भी आप याद रखेगा। तो दोस्तों यहां हमारे सवाल कंप्लीट होते हैं। चलिए सवालों का सिलसिला जारी है। तीसरा सवाल जो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, जरा उस पर भी ध्यान दीजिएगा। लिख रहा है हाल ही में किस भारतीय गणितज्ञ को रामानुजम, ठीक है, रामानुजन नहीं रामानुजम, ठीक है, रामानुजम पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है, ठीक है, वो सॉरी 2022 नहीं 2021 से सम्मानित किया गया रामानुजम पुरस्कार। दोस्तों अगर मैं बात करूं साल 2020 की, तो साल 2020 में यह पुरस्कार किसे दिया गया था? यह दिया गया था डॉक्टर कैरोलिना अरुजो को। किसे? डॉक्टर कैरोलिना अरुजो को दिया गया था। इस बार इस पुरस्कार के लिए चुना गया दोस्तों Neena Gupta को। जी हां दोस्तों, एक Neena Gupta नाम की अभिनेत्री भी हैं जिन्होंने अपनी आत्मकथा लिखा था सच कहूं तो। ये वो Neena Gupta नहीं दोस्तों, ये गणितज्ञ है Neena Gupta, याद रखेगा। इन्हें इस साल 2021 का रामानुजम पुरस्कार दिया गया। नाम क्या दोस्तों? Neena Gupta नाम है। याद रहेगा क्या आपको? याद रखेगा, बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। आगे इंपॉर्टेंट दोस्तों इसमें यह है कि इनको किस लिए चुना गया, यह भी आपके लिए जरूरी हो सकता है, ठीक है। सुनिए, करा वह रामानुजम पुरस्कार प्राप्त करने वाली क्या है दोस्तों? तीसरी महिला है। इसके पहले साल 2005 में सम्मानित किया गया था और Abdus Salam International Centre for Theoretical Physics द्वारा दोस्तों इसे जो है दिया जाता है, प्रशासित किया जाता है, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। प्रोफेसर गुप्ता जो है ये 35 वर्ष के हैं और इनको दोस्तों शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार भी दोस्तों दिया गया था 2019 में, तो भी आप याद रखिएगा, ठीक है। आइए, ऐसे बहुत सारे लोगों को दोस्तों अवार्ड दिया गया, पुरस्कार सम्मान दिया गया है, तो कहीं ना कहीं आपको जान लेना चाहिए कि हाल फिलहाल में किसे पुरस्कार और सम्मान दिया गया, ठीक है। तो पहला ही हो गया दोस्तों किस गणितज्ञ को, तो Neena Gupta को दोस्तों रामानुजम पुरस्कार दिया गया है। करा किस आईआईटी संस्थान के वैज्ञानिकों वैज्ञानिक रोपेश गोयल ने यंग जियो स्पेशल साइंटिस्ट पुरस्कार जीता दोस्तों? यह कहां के वैज्ञानिक हैं? ये आईआईटी कानपुर के हैं। कहां के हैं दोस्तों? आईआईटी कानपुर के हैं, जिन्होंने यह नाम किया है, ठीक है। क्या नाम है दोस्तों? रोपेश गोयल नाम है, याद रखेगा, ठीक है। करा हाल ही में राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप के महिलाओं ने कितने वर्ग किलोग्राम में भारत की भारत की याद रखेगा झीली डालाबेहड़ा ने क्या किया, सिल्वर मेडल जीता है। तो उनचास किलोग्राम वर्ग में दोस्तों यह फाइट चल रही थी जिसमें इन्होंने यह रिकॉर्ड कायम किया, ठीक है। अमेरिका की किस यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाले भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ निखिल श्रीवास्तव को, जी हां दोस्तों निखिल श्रीवास्तव को एएमएस के एएमएस के स्प्रियन सिप्रियन फोयस अवार्ड के लिए दोस्तों चुना गया है। ये किस यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं अमेरिका में? भारतीय मूल के हैं, ये कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में दोस्तों पढ़ाते हैं, याद रखेगा, ठीक है। बीडब्ल्यूएफ वर्ल्ड टूर 2021 का खिताब दोस्तों किस महिला खिलाड़ी ने जीता है? तो इनका नाम है शियांग। क्या नाम है दोस्तों? शियांग नाम है, शियांग, ठीक है। करा भुवनेश्वर के Kalinga stadium, Kalinga stadium hockey के लिए दोस्तों याद रखेगा खेले जाने वाले जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप में जर्मनी को हरा करके किस टीम ने यह खिताब अपने नाम कर लिया है? अर्जेंटीना की टीम ने। अर्जेंटीना में दोस्तों पंपास घास का मैदान पाया जाता है, परीक्षा में बहुत बार सवाल पूछा जाता है, ठीक है। तो जर्मनी को किसने हराया? अर्जेंटीना ने हराया, अर्जेंटीना ने, ठीक है। आगे लिख रहा है विश्व एथलेटिक्स ने किस एथलीट को women of the year award से दोस्तों सम्मानित किया गया? भाई बताइए विश्व एथलेटिक्स संघ ने किसे women of the year award दिया? याद रखेगा इनका नाम है अंजू बॉबी जॉर्ज। क्या नाम है दोस्तों? अंजू बॉबी जॉर्ज को यह खिताब दिया गया। यह भी अच्छा सवाल है, ठीक है।
समाज सेवी संस्था जिसका नाम है प्रथम, उसको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित करने के क्षेत्र में कार्य करने के लिए किस पुरस्कार से दोस्तों सम्मानित किया गया? दोस्तों अभी हाल ही में इस संस्था को दिया गया था इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार। कौन सा? इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार, यह प्रथम नाम की संस्था को दिया गया था। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इतने लोगों को अभी हाल फिलहाल में पुरस्कार दिया गया, इसीलिए आप इन बातों को याद रखिएगा, ठीक है। हंसते चलिए, मुस्कुराते चलिए। बहुत सारे लोग लाइव कमेंट की चिंता कर रहे हैं, कमेंट की चिंता छोड़िए, पढ़ने पे ध्यान दीजिए, नजरें कहीं ओझल ना हो जाए और क्वेश्चन बाहर ना निकल जाए, तो बाहर नहीं जाने देना क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए आ जाइए अगला सवाल देखते हैं। अगला लिख रहा हाल ही में 70वीं मिस यूनिवर्स, जी हां दोस्तों Miss Universe 2021 का ताज अभी किससे पहनाया गया है? बहुत गजब का सवाल है मिस यूनिवर्स। अगर मैं दोस्तों साल 2020 की बात करूं कि 2020 में किसे मिस यूनिवर्स का खिताब पहनाया गया था, तो याद रखिएगा साल 2020 में मिस यूनिवर्स का खिताब यह एंड्रिया मेजा को पहनाया गया था। किसे? एंड्रिया मेजा। एंड्रिया मेजा मैक्सिको से हैं दोस्तों, इनको पहनाया गया था। इस साल किसे पहनाया गया? इस साल पहनाया गया दोस्तों हरनाज संधू को। किसे पहनाया गया? हरनाज संधू, याद रखेगा ये इसमें फर्स्ट पे नहीं, नादिया फरीद दोस्तों ये नंबर दो पे रही, अलाला मशवाने दोस्तों ये नंबर तीन पे रही, तो इसको भी याद रखेगा दोस्तों। यहां आपका क्या हो जाएगा, एक नंबर का ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, हरनाज संधू। एक बात और कहना चाहूंगा दोस्तों, भारत ने बहुत समय बाद दोस्तों यह खिताब जीता है, पूरा भारत ने याद रखेगा। इसके पहले केवल दो ऐसी भारतीय महिला हैं जिन्होंने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था, उसमें पहला नाम है सुष्मिता सेन का और उसके बाद लारा दत्ता। ये दो ऐसी महिलाएं रही दोस्तों जिन्होंने यह खिताब जीता है। उन्नीस सौ चौरानवे में अभिनेता थी सुष्मिता सेन जिन्होंने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था, उसके बाद सन 2000 में लारा दत्ता ने जीता और जाकर के दोस्तों अब भारत ने यह रिकॉर्ड कायम किया 21 साल बाद। भाई जाहिर सी बात है सन 2000 में लारा दत्ता ने जीता तो अब 2021 चल रहा, 21 साल बाद जाकर के दोस्तों यह रिकॉर्ड बनाया भारत ने हरनाज संधू। तो कंफर्म है कि आपसे आपकी परीक्षा में जरूर पूछा जाएगा, कंफर्म है कि पूछा जाएगा ही जाएगा, तो इसको याद रखेगा। इस बार यह कौन सा संस्करण था, तो याद रखेगा सत्तरवां संस्करण था दोस्तों, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। हरनाज संधू कौन है दोस्तों, कहां से उनकी कैरियर की शुरुआत हुई, तो याद रखेगा चंडीगढ़ स्थित मॉडल है दोस्तों, जो लोक प्रशासन में मास्टर डिग्री कर रही हैं। उनको पूर्ववर्ती मैक्सिको की एंड्रिया मेजा ने ताज पहनाया। जाहिर सी बात है वही ताज पहनाता है जो पिछले साल यह पुरस्कार जीता होता है, ठीक है। तो एंड्रिया मेजा ने पहनाया और किसने पहना, तो याद रखेगा इनका नाम क्या है, हरनाज संधू ने पहना, ठीक है, यह भी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़िए दोस्तों, अब अवार्ड्स को एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं हम लोग, इसके पहले भी रिपीट किए थे। पहला ये हो जाएगा हरनाज संधू। दूसरा, किस गणितज्ञ को रामानुजन पुरस्कार दिया गया, बताइए बताइए जल्दी से, आंख मूंद कर जवाब दीजिए भाई। Neena Gupta, क्या नाम है, Neena Gupta आपका सही उत्तर होगा। ये भाई कौन सी आईआईटी के हमारे रोपेश गोयल भैया थे जिन्होंने अवार्ड जीता? ये आईआईटी कानपुर की बात थी भाई, रोपेश गोयल ने जीता। कौन सा अवार्ड जीता? तो यंग जियो स्पेशलिस्ट साइंटिस्ट का अवार्ड जीता था, ठीक है। आगे देखिए राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन खेल में दोस्तों याद रखेगा कितने किलोग्राम में भारत की झीली डाला बेहड़ा ने दोस्तों यह खिताब जीता, सिल्वर मेडल जीता। कौन से आ, आ, मतलब कौन सा चल रहा था, किस वर्ग का गेम चल रहा था, उनचास किलोग्राम वर्ग में दोस्तों इन्होंने जीता है। अमेरिका की किस यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाले भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ जिनका नाम है दोस्तों निखिल श्रीवास्तव, इनको एमएस शिप्रियन अवार्ड के लिए चुना गया। ये किस यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, ध्यान दीजिएगा। बीडब्ल्यूएफ वर्ल्ड टूर 2021 का खिताब किस महिला खिलाड़ी ने जीता है, तो टूर पे जाते हैं तो आप भी गाना सुनते हैं, सियांग नाम है इनका, क्या नाम है, शियांग नाम है, ठीक है। आगे बढ़िए, करा भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में जो भी जूनियर हॉकी वाला मैच हुआ, किसने किसको हराया, अर्जेंटीना ने जर्मनी को हराया। किसने, अर्जेंटीना ने जर्मनी को हराया। जल्दी से वीडियो को शेयर करना शुरू कर दीजिए। जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया भैया हाथ जोड़ के निवेदन है, लाइक कीजिए जल्दी से, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अगर विश्व एथलेटिक्स ने किस एथलीट को women of the year award से सम्मानित किया, नाम क्या है, अंजू बेबी जॉर्ज। क्या नाम है, अंजू बेबी जॉर्ज, ठीक है, याद रखेगा, बहुत मस्त, बेबी नहीं बॉबी, अंजू बॉबी जॉर्ज, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, सही जोड़े का मिलान करना, करके रहेंगे मिलान, ठीक है। आइए देखते हैं, पहला दिया है एडीबी, एडीबी बोले तो एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसने 500 मिलियन डॉलर किसको दिया, इसने 500 मिलियन डॉलर दिया था दोस्तों बेंगलुरु मेट्रो को, कि भैया लगा लो चला लो, बेंगलुरु मेट्रो के विकास के लिए दोस्तों ये दिया गया था, ठीक है। अगला दिया दोस्तों 300 मिलियन डॉलर किसके लिए, ग्रामीण विकास के लिए, किसके लिए, ग्रामीण विकास के लिए महाराष्ट्र सरकार को दिया गया। 150 बिलियन डॉलर दोस्तों याद रखेगा, 150 मिलियन, बिलियन नहीं, 150 मिलियन डॉलर ये पूर्वोत्तर के क्षेत्र को विकास करने के लिए दिया गया था, यह भी याद रखेगा। करा एडीपी ने 250 मिलियन डॉलर किसे दिया था, यह राष्ट्रीय औद्योगिक राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम जो चल रहा था दोस्तों उसके लिए दिया, ठीक है। कुछ छूटा क्या, नहीं, हाँ सही है, साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर याद रखेगा ये दिया गया दोस्तों भारत में शहरी सेवाओं को सुधार करने के लिए। कितना, अभी हाल ही में, इसीलिए तो सवाल बना साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर, हाँ साढ़े, यहां डॉलर लिखना भूल गया, आप ऐसे बना लीजिए डॉलर, ठीक है। किसे दिया गया, भारत में शहरी सेवाओं के सुधार के लिए दोस्तों यह दिया गया एडीबी के द्वारा साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर। ये जितना पैसा भारत ले रहा है ये सब देखिए, तो मिलान करिए क्या हो जाएगा, पहले का डी बनेगा, दूसरे का सी बनेगा, तीसरे का बी बनेगा, चौथे का ई बनेगा, पांचवें का ए बनेगा, ठीक है। तो डी कहां शुरू हो रहा है, डी, यानी ऑप्शन नंबर फोर जो है यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अरे होना ही सही है भाई, जाएगा कहां नहीं होगा तो, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, ये तो ही दे रहा है। अच्छा, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहां है, फिलीपींस में, फिलीपींस, ठीक है, याद रखेगा। फिलीपींस की राजधानी मनीला है, लेकिन इसका मंडलुयोंग एक जगह का नाम है, ठीक है, वहां पर इसका मुख्यालय है, ठीक है। आगे करा है, इसके अध्यक्ष कौन है दोस्तों, तो याद रखेगा मा, मासा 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 मासात्सुगु नाम है आशाकावा, ठीक है, पूरा नाम है। अड़सठ देश दोस्तों इसकी सदस्यता ग्रहण कर चुके हैं। एशियाई विकास बैंक की स्थापना कब हुआ? उन्नीस सौ में, ठीक है, ये सभी इंपॉर्टेंट है तो ध्यान दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अर्थव्यवस्था से संबंधित कुछ अच्छे सवाल हैं, देख लेते हैं। साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर भारत ने एडीबी से लिया, ठीक है, एडीबी से लिया, याद रखिए। पैसा कितना दोस्तों, यही है साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर, मिलियन डॉलर याद रखेगा, ठीक है। क्यों लिया गया? तो भारत में शहरी सेवाओं के सुधार के लिए दोस्तों ये पैसा लिया गया है। आगे देखिए, करा किस संस्था ने the state of food and agriculture 2021 report जारी किया? तो इस रिपोर्ट को जारी किया था फाओ ने, food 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 and agriculture organisation जो है दोस्तों उसके द्वारा जारी किया गया है, जिसे हम शॉर्टकट में क्या बोलते हैं, फाओ बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखेगा दोस्तों ये भी हो जाएगा। किसके आर्थिक अनुसंधान विभाग ने एसबीआई इको रैप रिपोर्ट जारी किया? देखिए एसबीआई से संबंधित मामला है तो एसबीआई ने जारी किया होगा, भारतीय स्टेट बैंक ने उसने जारी होगा। इसका पुराना नाम इंपीरियल बैंक था, याद रखेगा 1920 में इसका नाम चेंज हुआ था, ठीक है। करा भारतीय स्टेट बैंक की इको रैप रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 2022 के लिए भारत के जीडीपी का अनुमान कितना तय किया गया? इसका अनुमान तय किया गया 9.3% से लेकर 9.6% तक, ठीक है, ये भी आप याद रखेगा। ग्रामीण विकास फिक्की, ग्रामीण विकास बैंक फिक्की ने वित्त वर्ष 2022 के लिए कितने परसेंट जीडीपी दर का अनुमान लगाया? ये और कम लगाया दोस्तों, 9.1% फिक्की ने लगाया, ठीक है। करा किस बैंक ने भारत के राष्ट्रीय औद्योगिकरण गलियारा विकास कार्यक्रम का समर्थन करने के लिए 250 मिलियन डॉलर दिया दोस्तों? एडीबी ने दिया, एडीबी इतना खर्चा देता है, ठीक है। सरकारी स्वामित्व वाली राष्ट्रीय एयरलाइन कंपनी एयर इंडिया की 100% हिस्सेदारी किसने खरीद लिया? तो याद रखेगा टाटा ग्रुप ने ले लिया। एक और क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में एक मिठाई है मिहिदाना, उसको जीआई टैग दिया गया और जीआई टैग दिया गया तो पहले उसको किस देश में भेजा गया, निर्यात किया गया? याद रखेगा मिहिदाना मिठाई को बहरीन भेजा गया। कहां पर? बहरीन भेजा गया था। यह सवाल भी आपके लिए बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है। याद रखें दोस्तों Study91 इसमें बहुत सारे ऑनलाइन कोर्स चला रहा है। अगर आप तैयारी करना चाहते हैं सुपर टेट की, यूपी टेट की, मैथ की या हिंदी इंडिविजुअल की, तो बात ही कुछ अलग है। वीडियो को डाउनलोड करके घर बैठे आराम से पढ़ सकते हैं। जैसे आप हॉटस्टार, अमेजन प्राइम पे डाउनलोड वीडियो का मजा लेते हैं ना, वैसे ही बिना बफरिंग के अगर पढ़ाई करना तो जुड़िए Study91 के साथ और हमारी टीम के साथ, बहुत मजा आएगा। इसके अलावा दोस्तों लेखपाल की वैकेंसी तो दौड़ के आने वाली है आपके सामने, तैयारी में जुट जाइए, वैकेंसी का इंतजार मत कीजिए, ठीक है। आ जाइए, लेखपाल की शानदार सा कोर्स चल रहा है दोस्तों, यूपी पुलिस का चल रहा है, आरओ आरओ तो अभी कंप्लीट हो चुका है, तो अब इसे ज्वाइन करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए अपने सवालों का सिलसिला जारी करते हैं। लिख रहा हाल ही में किस बैंक को केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, जी हां दोस्तों याद रखेगा, इस मंत्रालय द्वारा स्थापित दो डीजी धन पुरस्कार दिया गया। भाई कौन सा बैंक है जिसे पुरस्कार दिया गया? भाई न जाने क्यों कर्नाटक ग्रामीण विकास बैंक दोस्तों इसमें रिकॉर्ड बना रहा है, इतना अवार्ड, इतना अवार्ड मैं बताऊं क्या भाई। याद रखेगा ये दो डीजी धन अवार्ड दोस्तों किसने जीता है? यह कर्नाटक बैंक ने जीता है। हाँ तो याद रखेगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। नाबार्ड मत करिएगा, नेशनल एग्रीकल्चर जो बैंक है दोस्तों नाबार्ड, इसको मत करिएगा। एनपीए भी मत करेगा दोस्तों, एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को कहा जाता है। एनपीए को समाप्त करने के लिए भारत सरकार ने एक बैंक बनाया जिसका नाम है बैड बैंक। क्या नाम है? बैड बैंक, जिसमें अनेक जो बैंक है उनके पास जो एनपीए, उस एनपीए को ट्रांसफर किया जाएगा ताकि जो बैंकें हैं उनकी बैलेंस शीट की अवस्था जो है सुधर सके इसके लिए, ठीक है। फिलहाल तो यहां कर्नाटक बैंक हो जाएगा, ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखेगा कर पुरस्कार ने दो साल, साल उन्नीस बीस और बीस इक्कीस के लिए लगातार निजी क्षेत्र में बैंकिंग श्रेणी में, ठीक है, भीम यूपीआई लेन देन में उच्चतम प्रतिशत के साथ लक्ष्य को प्राप्त किया, इसीलिए दोस्तों इसे यह दो डीजी धन पुरस्कार दिया गया, ठीक है। चलिए आगे देखिए दोस्तों, बैंकिंग से जुड़े कुछ और सवाल एक बार फिर से दोहरा देता हूं मैं, ताकि आप जानिए कि हाल फिलहाल में और कौन कौन सी चीजें चर्चा में रही हैं, ठीक है। लिख रहा हाल ही में किस बैंक को, ये तो कर्नाटक बैंक हो गया। पेटीएम पेमेंट बैंक को हाल ही में दोस्तों अनुसूचित बैंक का दर्जा दिया किसने? आरबीआई ने। उलट के ही सवाल पूछ सकता है, आरबीआई ने किस बैंक को अनुसूचित बैंक का दर्जा दिया, किसे दिया बताइए? पेटीएम पेमेंट बैंक को। हाल ही में अभी पेटीएम पेमेंट बैंक पे दोस्तों क्या लगाया गया था? याद रखेगा पेटीएम पेमेंट बैंक पर हाल ही में जुर्माना भी लगाया गया था, आपको पता होगा कितने रुपए का जुर्माना, एक करोड़ का जुर्माना लगाया गया था। कितने का? एक करोड़ का जुर्माना। सबसे ज्यादा पांच करोड़ का जुर्माना एक्सिस बैंक पे लगा था। कितना? एक्सिस बैंक पे पांच करोड़ का जुर्माना लगा था, वो भी आप ध्यान दीजिएगा। चलिए आगे बढ़िए, एसबीआई पे भी एक करोड़ का लगा था। किस बैंक ने हाल ही में भारत का पहला stand alone metal debit card दोस्तों लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया है दोस्तों आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने, ठीक है। और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? जल्दी से बताओ, बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। अमिताभ बच्चन को। जी हां दोस्तों, अमिताभ बच्चन को इस आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का क्या बनाया गया? ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, ठीक है। तो इसको भी याद रखेगा दोस्तों, अच्छा सवाल है। निजी क्षेत्र के ऋणदाता बैंक, किस बैंक ने महिलाओं के लिए एक सुविधा संपन्न बचत बैंक प्रोडक्ट जिसका नाम है मित्र प्लस, ये किसने लॉन्च किया है? दोस्तों आपने नाम सुना होगा फेडरल बैंक का, ये उसके द्वारा लॉन्च किया गया है। करा भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में किस राज्य में मलकापुर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पर दोस्तों प्रतिबंध लगा दिया है? मलकापुर जो जगह है यह महाराष्ट्र में है और उस बैंक पर प्रतिबंध लगा दिया आरबीआई ने, ठीक है। हाल ही में किस बैंक को केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय दो डीजी धन पुरस्कार दिया गया? ये तो बता दिया कर्नाटक बैंक के द्वारा। नवंबर 2021 में मोबीक्विक ने मोबीक्विक रुपए कार्ड को लॉन्च करने के लिए किस, किस बैंक के साथ समझौता किया? एक्सिस बैंक के साथ मोबीक्विक ने समझौता किया। भारत सरकार और किस बैंक ने हाल ही में प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाओं के सुधार के लिए 300 मिलियन डॉलर ऋण लिया? पैसा लेना इसमें भारत सरकार बड़ा ईजी हो गया। एशियाई विकास बैंक से भारत सरकार खूब पैसा ले रही है, खूब, ठीक है। तो याद रखिएगा, यह भी अच्छा सवाल है। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। करा हाल ही में किस आर्द्र भूमि को रामसर साइट के रूप में दोस्तों मान्यता दिया गया है? अभी हाल फिलहाल में दिया गया दोस्तों। और इसी के साथ उत्तर प्रदेश में रामसर साइट की कुल संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? नौ हो गई है, ठीक है। हैदरपुर दोस्तों जो पड़ता है ये आपके उत्तर प्रदेश में है, अभी इसको रामसर साइट में रखा गया। रामगढ़ विषधारी दोस्तों ये राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था, याद नहीं है क्या? याद नहीं है तो याद करिए। चंद्रप्रभा राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है? वाराणसी के पास उत्तर प्रदेश में स्थित एक नेशनल पार्क है, याद रखेगा। लखीमपुर खीरी मत करिए दोस्तों, यहां पर क्या हो जाएगा? हैदरपुर उत्तर प्रदेश में है, इसके इस वेटलैंड को अभी रामसर साइट में शामिल किया गया। इस प्रकार अब देश में कुल साइटों की संख्या कितनी हो गई? देश को आजादी मिली उन्नीस सौ सैंतालीस में और साइटों की संख्या भी हो गई सैंतालीस, ठीक है। तो याद रखिए दोस्तों टोटल सैंतालीस हो गए, ठीक है, याद रखिएगा। और ये लिख रहा है दोस्तों उत्तर प्रदेश के बिजनौर से लगभग 10 किलोमीटर दूर दोस्तों मध्य गंगा बैराज से लगा हुआ है क्षेत्र है हैदरपुर वेटलैंड, ठीक है, जिसको अभी रामसर साइट में शामिल किया गया। उत्तर प्रदेश में अब कुल 9 रामसर साइट हो गए। इतना चीज आप खाली याद रखें, बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना है, इतने में आपकी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पर्यावरण से संबंधित कुछ अच्छे सवाल। हाल फिलहाल में कौन कौन से क्वेश्चन संबंधित रहे पर्यावरण से? भाई ये पिछला 10 सवाल अगर आपने रिपीट किया तभी तो 100 सवाल होगा। Study91 क्यों कहता है कि Daily Current Affairs की क्लास में हम 100 सवाल पढ़ाते हैं? क्यों? हर सवाल पे 10 सवाल, हर सवाल पे 10 सवाल, ठीक है। रामसर साइट तो पढ़ा ही पढ़ा, कुछ और पढ़ते हैं इन्वायरमेंट के बारे में। पहला तो ये हो गया। दूसरा पढ़िए, करा पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, मंत्री कौन? मंत्री कौन बताइए? इस मंत्रालय के मंत्री का नाम है भूपेंद्र कुमार, भूपेंद्र यादव, कुमार नहीं, भूपेंद्र पटेल मत बोलिएगा। भूपेंद्र पटेल को हाल ही में सीएम बनाया गया गुजरात का। कहां का? गुजरात का। वो पटेल हैं, ये भूपेंद्र यादव जी हैं, ठीक है। करा है। अच्छा ये दूसरा सवाल है दोस्तों, इसके राज्य मंत्री होंगे सुप्रिया साहू, ठीक है। किस राज्य में स्थित वाजू वैली वेटलैंड को सोलहवां पक्षी अभ्यारण्य दोस्तों घोषित किया गया? तमिलनाडु में स्थित है, यह भी ध्यान दीजिएगा। क्या नाम है दोस्तों? काजू वैली वेटलैंड, ठीक है, उसको पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया, तो यह भी याद रखिएगा तमिलनाडु में काजू वैली, ठीक है। करा किस देश के मौसम ब्यूरो ने एक लानीना मौसम शुरू होने की घोषणा किया है? तो लानीना मौसम शुरू होने की घोषणा यह ऑस्ट्रेलिया में किया गया है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा, ठीक है, याद रखिएगा। करा किस राज्य ने कैसरे हिंद को राज्य की तितली के रूप में घोषित किया है? तो कैसरे हिंद राज्य की तितली के रूप में घोषित किया गया किसे? याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश सरकार के द्वारा। अभी अरुणाचल प्रदेश में दोस्तों परशुराम कुंड भारत सरकार बना रही है, डेवलप कर रही है, ठीक है। सूखे के अनुकूल के लिए क्षेत्रीय कार्य योजना किस संस्था द्वारा भी चलाया गया? इसे आसियान नामक जो संस्था वो चला रही है। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान और तामोर पिंगला वन्य जीव अभ्यारण्य, इन दोनों को मिलाकर के टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। कहां से संबंधित है? ये आपके छत्तीसगढ़ से संबंधित है, ठीक है। रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? बूंदी जिला, राजस्थान। राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व है गुरु, याद रखिएगा, ठीक है। हाल ही में आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तट पर कौन सा चक्रवात टकराया? इस चक्रवात का नाम था चक्रवात गुलाब। नाम किसने दिया? पाकिस्तान ने, ठीक है।
हाल ही में भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी का उद्घाटन कहां पे किया गया? उत्तराखंड में इस ओपन एयर फर्नरी का उद्घाटन किया गया। जीवाश्म पार्क कहीं खोले जा रहे हैं, ठीक है, ये सब चीजें याद रखिए, ठीक है। रामसर सूची में शामिल हुए भारत के कितने स्थल? तो चार स्थल शामिल किए गए थे, अब लास्ट में एक और शामिल हो गया। अब इसको मिलाकर के टोटल कितने हो गए दोस्तों? तो सैंतालीस हो गए। यूपी में कितने हो गए? नौ हो गए। ये बात याद रखेगा, परीक्षा में पूछा जा सकता है डंके की चोट पे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, ठीक है। अगला लिख रहा है एशियन यूथ पैरा गेम्स। जी हां दोस्तों, एशियन यूथ पैरा गेम्स की बात कर रहा है। देखिए इसके पहले एक पैरा गेम्स और हुआ, किसका? टोक्यो ओलंपिक का पैरा गेम हुआ था, उसमें भारत ने 19 मेडल जीता था। जी हां दोस्तों, टोक्यो टोक्यो में जो पैरा गेम्स हुए थे दोस्तों उसमें 19 जीता था। टोक्यो ओलंपिक में दोस्तों कितना जीता था? सात जीता था। यहां पर कितना जीता दोस्तों? ये Asian youth para para games जो हुए दोस्तों, इसमें भारत ने याद रखेगा कुल इकतालीस मेडल जीता है। कितना मेडल जीता? कुल इकतालीस मेडल जीता है। तो इसको भी आप याद रखेगा, बहुत बेहतरीन सवाल है। आइए इस स्पोर्ट्स से जुड़े कुछ अच्छे सवालों पर हम लोग चर्चा कर लेते हैं। बहुत शानदार सवाल सुनिएगा। एशियन यूथ पैरा गेम पूछेगा तो बताएगा इकतालीस, कितना? इकतालीस मेडल जीता है भारत ने, ठीक है। करा हाल ही में एक पारी में सर्वाधिक विकेट, दस विकेट एक ही पारी में ले लिया। भाई गजब का खिलाड़ी, एक ही पारी में दस विकेट। हाँ, करा किसने लिया, ठीक है, किसने लिया याद रखें, इनका नाम है एजाज पटेल। किस देश के हैं, नाम तो आ, समझ गए होंगे दोस्तों, एजाज पटेल ये हैं आपके न्यूजीलैंड से, इन्होंने जीता, गजब का, ठीक है। करा किस देश के खिलाड़ी विक्टर एक्सलेन एक्सल, एक्सलसन ने चीन की ताइपे की ताइजुइंग को बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा वर्ष 2021 का पुरुष और महिला खिताब के अलग अलग चुना गया, तो याद रखेगा डेनमार्क से है, ठीक है, ये तो आज आसान हो गया, ठीक है। न्यूजीलैंड के एजाज पटेल ने वही 10 विकेट लिया दोस्तों, ये दोस्तों याद रखेगा, ठीक है। अब तीसरे व्यक्ति बन गए, इसके पहले और भी कई लोग हैं, ठीक है। अर्जीना अर्जेंटीना के फुटबॉलर, अर्जेंटीना ने अभी जर्मनी को हराया ना, ठीक है, जूनियर हॉकी चैंपियनशिप में, उसको भी याद रखेगा। कहां पर हराया? कलिंगा स्टेडियम उड़ीसा में, ठीक है। करा जर्मनी के फुटबॉलर लियोनेल मेसी ने हाल ही में फुटबॉल का प्रतिष्ठा सम्मान बैलन डीआर रिकॉर्ड कौन सी बार दोस्तों जीता? तो सातवीं बार दोस्तों इन्होंने जीता। नाम क्या दोस्तों इनका? तो याद रखेगा लियोनेल मेसी बहुत बड़े फुटबॉलर हैं। हाल ही में दोस्तों लियोनेल मेसी को कुछ समय के लिए पीछे छोड़ा था भारतीय फुटबॉलर किसने? सुनील छेत्री ने, उनका नाम भी आप याद रखेगा। रामकुमार रामनाथन जिन्होंने हाल ही में अपना पहला चैलेंजर स्तर का खिताब जीता है, यह किस खेल से जुड़े हैं? या टेनिस से जुड़े हुए हैं, ठीक है। भारत की एक तरफ से टेस्ट क्रिकेट में सर्वाधिक विकेट लेने के मामले में किस खिलाड़ी को पीछे छोड़ करके अश्विन, रविचंद्रन अश्विन नाम है दोस्तों, ये आगे पहुंच गए, तो हरभजन सिंह को पीछे छोड़ करके दोस्तों तीसरे पायदान पर आ गए हैं। करा किस टेस्ट क्रिकेट टीम के कप्तान टिम पेन ने क्रिकेट से अनिश्चितकालीन ब्रेक लेने की घोषणा कर लिया है? तो दोस्तों ये आपके ऑस्ट्रेलिया से हैं, ये भी याद रखेगा, ठीक है।
चलिए आगे आइए, अगला सवाल लिख रहा है, पढ़िए ध्यान से। करा हाल ही में सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप दोस्तों ये किसने जीता है? सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप की बात कर रहे हैं दोस्तों, ये फुटबॉल चैंपियनशिप फुटबॉल मणि की तरह चमक रहा था और इसको मणिपुर ने जीता है। फिलहाल ये गेम कहां खेला गया? तो गेम खेला गया दोस्तों केरल में, लेकिन जीता किसने? जीता मणिपुर ने। तो याद रखेगा मणिपुर आपका सही उत्तर हो जाएगा। राष्ट्रीय सीनियर सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप ये मणिपुर ने दोस्तों जीत लिया है, इसको भी याद रखेगा। इस टीम ने अपना 21वां खिताब जीता है, यह भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आइए खेल से संबंधित कुछ सवालों को एक बार फिर से रिपीट करिए, जितना ज्यादा रिपीट करेंगे उतना ज्यादा तैयारी होगा। किसने जीता? मणिपुर ने जीता। You Asian youth para games में दोस्तों कितना मेडल भारत का? 41 मेडल भारत का, ठीक है। एक पारी में 10 विकेट लेने वाले तीसरे व्यक्ति एजाज पटेल, घर न्यूजीलैंड, ठीक है, याद रखेगा, ठीक है। किस खिलाड़ी विक्टर एक्सलेन ने चीन की इनको अड़ा, कहां के खिलाड़ी हैं दोस्तों? ये आपके खिलाड़ी हैं कहां के? डेनमार्क के, ठीक है। न्यूजीलैंड के एजाज पटेल ने तो ले लिया, बता ही दिया गया आपको, ठीक है। अर्जेंटीना के फुटबॉलर है लियोनेल मेसी, जिन्होंने अपना सातवीं बार दोस्तों यह पुरस्कार जीता, बैलन डीआर रिकॉर्ड बनाया, ठीक है। ये दोस्तों फुटबॉल में बहुत बड़ा पुरस्कार होता है। रामकुमार रामनाथन दोस्तों ये अपना पहला चैलेंजर पुरस्कार जीते हैं टेनिस खेल में। भारत की तरफ से टेस्ट में सबसे ज्यादा विकेट लेने के मामले में किस खिलाड़ी ने रविचंद्रन अश्विन को ने तीसरे स्थान पहुंच गया, किसको छोड़ करके? तो याद रखेगा हरभजन सिंह को, ठीक है, तो ये भी याद रखेगा। चलिए आखिरी सवाल आज का देखते हैं, यह भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा है पढ़िए। करा हाल ही में किसने राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2021 में गोल्ड मेडल जीता है भारोत्तोलन में? वैसे तो भारोत्तोलन का नाम आते ही हमारे सामने चेहरा आ जाता है दोस्तों मीराबाई चानू का, जिन्होंने भारत का मान सम्मान ऊंचा किया, ठीक है, मीराबाई चानू ने, ठीक है। तो याद रखेगा फिलहाल यह अलग है क्योंकि इन्होंने ओलंपिक में किया। ये दोस्तों राष्ट्रमंडल खेल की बात कर रहा है, कभी इसको इंग्लिश में भी लिख सकता दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम, घबराइएगा मत, एक ही बात है, ठीक है। कॉमनवेल्थ गेम भी लिख सकता दोस्तों, याद रखेगा, ठीक है। कॉमनवेल्थ गेम, कॉमनवेल्थ गेम वो देश खेलते हैं जो कभी न कभी ब्रिटेन के उपनिवेश रहे हो, इसमें उतने ही देश हिस्सा लेते हैं, ठीक है। तो याद रखेगा यहां पर रिकॉर्ड बनाया है किसने? संकेत महादेव सरगर ने गोल्ड मेडल जीता जीता। महादेव, महादेव को कोई हरा सकता है क्या? कभी नहीं। महादेव ने जीता दोस्तों गोल्ड मेडल, इसको भी याद रखेगा, ठीक है। तो अच्छा सवाल है। और फिर से एक बार स्पोर्ट्स के सवाल अगर आपको रीड करने हो तो फिर से भाई खेल से संबंधित क्वेश्चन आ गया तो खेल को ही आपको रिपीट करना होगा। ये कर लेते हैं। महादेव ने दोस्तों राष्ट्रमंडल में भारोत्तोलन में क्या जीता? गोल्ड मेडल जीता। कौन सी सीनियर महिला चैंपियनशिप जीता बताइए? सीनियर महिला फुटबॉल चैंपियनशिप किसने जीता है? यह जीता मणिपुर टीम ने, ठीक है। एशियन यूथ पैरा गेम्स में भारत ने इकतालीस मेडल जीता, एक पारी में 10 विकेट लेने वाले एजाज पटेल न्यूजीलैंड के रहने वाले हैं। खिलाड़ी हैं एक्टर विल्सन डेनमार्क से, ठीक है। न्यूजीलैंड के एजाज पटेल तो हो गया ना भाई, तीसरे नंबर पे आ गए, ठीक है। अर्जेंटीना के फुटबॉलर लियोनेल मेसी ने, ठीक है, कौन सा पुरस्कार जीता? तो याद रखें दोस्तों, इसका नाम है बैलन डीआर पुरस्कार और यह उन्होंने सातवीं बार जीता। रामकुमार रामनाथन ने अपना एक चैलेंजर पुरस्कार जीता टेनिस के क्षेत्र में, ठीक है। भारत की तरफ से टेस्ट क्रिकेट में सर्वाधिक विकेट लेने के मामले में हरभजन को पीछे छोड़ के अश्विन आगे हो गए, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा, मस्त सवाल है, ठीक है। तो याद रखिएगा दोस्तों, अच्छा सवाल है। इसी के साथ दोस्तों आज का सेशन समाप्त होता है और उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है। आगे से Daily Current Affairs की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, तो अपना कमर कस लीजिए। जो लोग रात के 9 बजे की क्लास नहीं देखते दोस्तों, अभी रात में 9 बजे, जी हाँ दोस्तों 9 पीएम पर टॉपिक वाइज करंट अफेयर की क्लास चली। देखिए टॉपिक वाइज करंट अफेयर की क्लास हमेशा नहीं चलती है, ये तीन-तीन महीने पे अपडेट दिया जाता है। और अभी दोस्तों आपकी टोटल 23 क्लास कंप्लीट हुई, कितनी? 23 लेक्चर कंप्लीट हुए अलग-अलग टॉपिक पे, कभी बुक, कभी रैंक इंडेक्स, कभी अवार्ड सम्मान, कभी इसरो की बात, कभी डिफेंस की बात, ठीक है। इस तरह से दोस्तों कभी बुक्स एंड आर्थर की बात, कभी टोक्यो ओलंपिक, कभी टोक्यो का पैरालंपिक, कभी आईपीएल की बातें, कभी टेस्ट क्रिकेट की बातें। इस तरह से दोस्तों मैंने आपको कवर कराया टोटल 23 टॉपिक। जी हां, आपने नहीं देखा तो जाइए Study91 के टॉपिक वाइज करंट अफेयर की प्लेलिस्ट में, वहां जाकर आप इन वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक है। फिलहाल तो आज की क्लास यहीं समाप्त होती है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much. दोस्तों जिन बच्चों ने आज लाइक नहीं किया, प्लीज आप लाइक करिए ताकि हम आपको आगे इसी तरह के नए नए वीडियोस देते रहें और आपको अपडेट भी देते रहें, ठीक है। धन्यवाद, thank you, thank you so much.